प्रमुख वर्णिक छंद वर्णवृत्त। वर्णिक छंदों की रचना का आधार वर्णों की गणना होती है। इसके तीन मुख्य भेद होते हैं, सम, असम, विषम। प्रमुख वर्णिक छंदों का उल्लेख। इंद्र वज्रो परिभाषा। यह सम वर्णवृत्त अर्थात समवर्णिक छंद है। चार चरण वाले इस छंद के प्रत्येक चरण में ग्यारह वर्ण अक्षर होते हैं। इसके प्रत्येक चरण में दो तगण, एक जगण तथा दो गुरु होते हैं। ग्यारहवें वर्ण पर यति होती है। स्पष्टीकरण। इस उदाहरण में ग्यारह ग्यारह वर्णों वाले चार चरण हैं तथा प्रत्येक चरण के ग्यारहवें वर्ण पर यति है। इसके प्रत्येक चरण में दो जगण, एक तगण एवं अंत में दो गुरु हैं। यह इंद्र वज्रा छंद का उदाहरण है। उपेंद्र वज्रा परिभाषा। इस समवर्णिक छंद के प्रत्येक चरण में ग्यारह वर्ण होते हैं। इसके प्रत्येक चरण में दो जगण, एक तगण तथा दो गुरु होते हैं। ग्यारहवें वर्ण पर यति होती है। स्पष्टीकरण। इस पद्य के प्रत्येक चरण में जगण, तगण, जगण और दो गुरु के क्रम में ग्यारह वर्ण हैं। यह उपेंद्र वज्रा छंद है। मालिनी परिभाषा। यह सम वर्णवृत्त है। इसमें पंद्रह वर्णों वाले प्रत्येक चरण में दो नगण, एक मगण तथा दो यगण क्रम से रहते हैं। यति आठ एवं सात वर्णों पर होती है। वसंतिलका परिभाषा। यह समवर्णिक छंद अर्थात समवर्णवृत्त है। इसके चौदह वर्ण वाले प्रत्येक चरण में एक तगण, एक भगण, दो जगण सहित अंत में दो गुरु होते हैं। स्पष्टीकरण। यहाँ चौदह वर्ण वाले प्रत्येक चरण में क्रम से एक तगण, एक भगण, दो जगण सहित दो गुरु का विधान किया गया है। यह वसंत तिलका छंद का उदाहरण है। सवैया परिभाषा। इस समवर्ण वृत्त के प्रत्येक चरण में बाईस से लेकर छब्बीस तक वर्ण अक्षर होते हैं। सवैया छंद के कई भेद हैं, जैसे मत्यगयंद, सुंदरी, सुमुखी, मनहर इत्यादि। मत्यगयंद सवैया यह समवर्ण वृत्त है। इसके तेईस वर्णों वाले प्रत्येक चरण में सात भगण तथा दो गुरु क्रम से रहते हैं। स्पष्टीकरण। यहाँ प्रत्येक चरण में तेईस वर्ण है तथा चरण का प्रारंभ सात भगण एवं अंत दो गुरु से हुआ है। यह मत्यगयंद छंद का उदाहरण है। सुंदरी सवैया यह सम वर्णवृत्त है। इसका प्रत्येक चरण पच्चीस वर्ण अक्षर वाला होता है। प्रत्येक चरण में आठ सगण तथा एक गुरु वर्ण क्रम से रहते हैं। स्पष्टीकरण। इस उदाहरण का प्रत्येक चरण पच्चीस वर्णों वाला है। यहाँ सभी चरणों के प्रारंभ में आठ सगण तथा अंत में एक गुरु के होने से यह सुंदरी सवैया का उदाहरण है। मनहर या मनहरण सवैया इसके प्रत्येक चरण में इकतीस वर्ण अक्षर होते हैं। इस प्रकार मनहर छंद में सवैया के वर्णों की अधिकतम निर्धारित संख्या 26 से अधिक होने के कारण इसे दंडक छंद या दंडक वृत्त कहा जाता है। मनहर को कवित्त भी कहते हैं। इसमें सोलह सोलह अथवा आठ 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 सात वर्णों, वर्षों की जगह यहाँ पर वर्णों पर यति होती हैं। अंत में एक गुरु वर्ण रहता है। स्पष्टीकरण, यहाँ प्रत्येक चरण में इकतीस वर्ण है तथा सभी चरणों में आठ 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 सात वर्णों पर यति है। यह मनहर छंद का उदाहरण है। सुमुख सवैया, इसमें सात जगण तथा लघु गुरु से छंद की सृष्टि होती है। यति ग्यारहवें और बारहवें वर्णों पर होती है। मदिरा सवैया के प्रारंभ में एक लघु वर्ण जोड़ देने से सुमुखी सवैया का रचना होती है। सवैये का यह रूप जगण अर्थात लघु गुरु लघु की आवृत्ति के आधार पर चलता है। एक बार यहाँ पर विद्यार्थियों को हम बताते हैं, लघु का अभिप्राय मात्रा की दृष्टि से एक, गुरु का अभिप्राय मात्रा की दृष्टि से दो। यहाँ पर अगर देखा जाए तो लघु गुरु और लघु एक दो एक अर्थात गिना जाएगा, संख्या होगी कुल पाँच। समझने की चीजें हैं। स्पष्टीकरण, उपर्युक्त उदाहरण में सात जगण के पश्चात लघु गुरु का विधान है। सात जगण लघु गुरु होने से यहाँ सुमुखी छंद है।